इसी कहावत को अपने जीवन में उतार कर जर्मनी की ये महिला सालों से भारत में रह रही हैं हाथों में हरे घास के चारे की तोकरी और मन में शृद्धा भाव का पार सागर ली गायों की सेवा करती ये महिला फ्रिडरिक इरिना है फ्रिडरिक पिछले 15 सालों से गोवर्धन के राधा कुंड में सुरभी गौशाला चलाती है और यहां 1500 से जादा बे सहारा गायों की अपने बच्चों की तरह देखभाल करती है इसी निस्वार्थ सेवा को देखते हुए भारत सरकार ने फ्रेडरिक को पदम श्री अवार्ड देनी की घोशना की है फ्रेडरिक इरिना कानहा की नगरी में कई सालों पहले राधारानी के दर्शन करने आई थी इसी दोरान सरक हाथसे में घायल हुई गाय को देख कर इनका मन विचलित हो गया और तबसे ही इन्होंने मत्रा में रहकर गाय सेवा करने का प्रण कर लिया ये राध दिन इन बेजुबानों की सेवा में लगी रहती है पदमिष्री अवार्ड मिलने की घोशना पर फ्रेडरिक काफी खुश है उनका कहना है कि भारत सरकार ने उनको इस लायक समझा ये काफी खुशी की बात है गाय की सेवा करना मैं अपना धर्म ही मानती हूँ कहते हैं प्रेम की ना तो कोई भाषा होती है ना ही कोई रूप और ये फ्रेडरिक ने सच कर दिखाया जिन्होंने ना सिर्फ अपना घर बलकि अपना देश छोड़कर पूरा जीवन इन बेजुबानों के नाम कर दिया